अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel cook with Shaheen Sultana. तो गाइस आज की रेसिपी है हमारी हैदराबादी फ़ेमस चाकना, जो चाकने का अभी सीज़न चल रहा है तो मैंने सोचा आप लोगों के लिए ये रेसिपी दे दूँ। तो इधर उधर ढूँढने से अपने अपने घर में बना सकते हैं इजीली बहुत इजी है बनाने में, देखने में मुश्किल है, लेकिन बनाने में बहुत आसान है और खाने में तो सबका फेवरेट है चाकना। तो चलिए गाइस इसकी हम रेसिपी देखते हैं। तो इसके लिए मैंने ये एक किलो बट और फेफसा ली हूँ और बाकी के जो सामग्री होती हैं, यानी पुर्जे होते हैं, वो नहीं मिले मुझे बुचर के पास, बस यही अवेलेबल था। तो मैंने एक किलो लाई हूँ और उसमें एक बड़ी सी प्याज, यानी सौ ग्राम की एक प्याज ली हूँ मैं। इसे अच्छे से आप धोना है, दस से बारह बार अच्छे से साफ़ धो लीजिए आटा लगाकर। अब चलिए हम ये सब धोने के बाद में इसमें हम मसाले डालते हैं, अदरक, लहसुन, मिर्ची, एक आपके हिसाब से लीजिए, नमक और मिर्च का हिसाब आप अपने जायके के हिसाब से लीजिए। तो ये नमक है, थोड़ा सा डालिए वरना नहीं गलेगा। और ये है हल्दी पाउडर हाफ़ टी स्पून और अदरक लहसुन का जो पेस्ट है, जिंजर गार्लिक पेस्ट, वो एक टेबल स्पून है। अब हम इसे सब मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कुकर में, इसे कुकर में डालना है, देखिए। हमने प्याज के साथ धोया है दस से बारह बार। मैं बुचर से साफ़ करा, करवा कर लाई थी। तो देखिए इस तरह से। तो अब इसमें हम डालेंगे दो से तीन गिलास पानी। देखिए तीन गिलास पानी हो चुका है। अगर आप, फिर हम आठ सीटीज़ को लगा देंगे। इसमें से थोड़ा सा ऑयल डालना है, क्योंकि ऑयल हमें बाद में भी इस्तेमाल करना है। कुकिंग ऑयल तो आप बस थोड़ा सा डालिए। तो अब इसे हम लीड कर देते हैं, अच्छे से कवर कर दीजिए और इसे हाई फ्लेम पे आप रख दीजिए आठ सीटी तक, यानी आधे से पौना घंटा तक इसे लगेगा। और इसका पानी सूखने के बाद अगर आपको गलता है तो ठीक है, वरना फिर आप आधी गिलास और पानी इसमें ऐड करके गला दीजिए। और ये है इसके मसाले, जो तेज़ पत्ता है और एक टीस्पून धनिया है, साबित धनिया, ज़ीरा है एक टीस्पून एक टीस्पून फली के बीज है यानी मूंगफली, और पत्थर का फूल है एक बड़ा पीस मैंने ली हूँ, और रोस्टेड चना है, कोकोनट है। अगर आप, ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं लेना है तो वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून भुना हुआ ज़ीरा लीजिए और वन टीस्पून, ये देखिए आठ सीटी हो चुके हैं।
ये गल चुका है अच्छे से। ये ऑप्शनल है, ज़ीरा पाउडर और धनिया पाउडर भी आप डाल सकते हैं। लेकिन ये डालने से ये अनथेटिक यानी पुराने ज़माने के स्टाइल में बना रही हूँ मैं, जो हमारे बड़े बनाते थे। ये जवारी का आटा है, इसे हम अच्छे से रोस्ट करेंगे। अच्छे से भून लेना है और इसे जलने मत दीजिए, धीमी आंच पे आप थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन ये जवारी का आटा ही लगता है इसे। और ये गर्मी का मौसम भी है तो जवार हमें ठंड ठंडक देती हैं पेट में, इससे गर्मी नहीं होती है। तो अब ये जो हम मसाले रोस्ट कर लिए थे वो पूरे हम इसके अंदर ये भुन, जो भुन लिए हमने, फ्लावर जो मैंने जवार का जो फ्लावर था यानी जवारी का आटा जो मैंने भून लिया है उसके अंदर हम ये सारे मसाले। अब चलिए हम ये लगन में ही बनता है तो हम लगन इस्तेमाल कर रहे हैं। अब इसमें हम चार से पाँच टेबल स्पून ऑयल ले लेंगे। देखिए गाइस, इस तरह से थोड़ा सा हीट होने के बाद में हम अब तेज़ पत्ता डालेंगे, दालचीनी, दो से तीन लौंग, दो इलायची और एक चुटकी शाही शाही ज़ीरा। ये हम बघारेंगे इसके। देखिए, इलायची का हम आप मुँह खोल कर आप यानी इलायची को खोल कर डालिए आप, इससे फ्लेवर अच्छा आता है। बस थोड़ा सा इसे हमें फ्राई होने देना है और बाकी का हम इसके अंदर जो मसा हमने गला चुके थे मसालों के साथ बट को, तो वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इसमें हम पानी डालेंगे क्योंकि ये ऑलरेडी भुना हुआ है, गला हुआ है, तो इसमें अब हमें टाइम नहीं लगेगा। तो देखिए काली मिर्च का पाउडर है, हम थोड़ा थोड़ा भी इस्तेमाल करेंगे और कबाब चीनी है थोड़ी सी, और थोड़ी हम दम पर इस्तेमाल करेंगे। ये गरम मसाला पाउडर है, बस क्वार्टर स्पून लेना है आपको गरम मसाला। ज़्यादा तीखा हो गया तो आप खा नहीं सकेंगे। ये है स्लिट कर ली हूँ मैंने, ये हरी मिर्चें हैं, आप ये भी अपने हिसाब से लीजिए, जायके के हिसाब से कम या ज़्यादा। और यह है हरा मसाला यानी एक मुट्ठी हरा धनिया, एक मुट्ठी पुदीने के पत्ते हैं, बारीक कट कर लीजिए आप। ये सारे इसमें शामिल कर लीजिए और इसे अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए। अब देखिए हम इसे दो से तीन मिनट इस तरह से छोड़ देंगे ताकि हरे मसाले का फ्लेवर इसके अंदर आ जाए और थोड़ा पानी भी आप ऐड कीजिए इसमें। आपको खुले बर्तन में यानी लगन में ही बनाना है, Chakna खुले बर्तन में ही बनता है। तो देखिए गाइस, हमने जो फ्लावर भून लिया था यानी जो आटा मैंने भून ली थी, जवार का आटा, और जो जवार मैंने इसमें डाली हूँ भुने हुए मसाले जो मैं ग्राइंड कर ली थी, अब उसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब देखिए हमारा ये भी दो से तीन मिनट में पान ये पकने लग गया है अच्छे से।
हमारी ग्रेवी अच्छे से पकने लग गई है। अब चलिए हम इसे आटा लगाते हैं। इस तरह की कंसिस्टेंसी रहना चाहिए इसकी। तो बहुत अच्छा बनेगा। इंशाल्लाह आपको बेहद पसंद आएँगी। तो देखिए गाइस, अभी हम इसे आटा लगा रहे हैं। जब ये अच्छा सा पकता है तभी लगाना है, वरना इसके अंदर बॉल्स बनना यानी गांठें बनना शुरू हो जाएँगी। लम्स आ जाते हैं, लम्स आने मत दीजिए। अब इस तरह से आप हिलाते रहिए। देखिए, ये बहुत थिक लग रहा है। आप चाहे तो इसे थोड़ा पानी भी इसमें डाल सकते हैं, वाटर ऐड कीजिए। नमक और मिर्च और मसाले आप अपने हिसाब से लीजिए, मेथड मेरे हिसाब से बना लीजिए। तो इस मेथड से आप बनाएँगे तो वाह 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 पाएँगे आपके सारी फैमिली में और रिश्तेदारों को भी आप ये दे सकते हैं। तो देखिए मैं नमक डाल रही हूँ, ये टेस्ट टू साल्ट है, अपने जायके के हिसाब से यानी स्वाद अनुसार नमक है। देखिए हमारा Chakna बनकर तैयार हो गया है। अब इसे हम बिल्कुल स्लो फ्लेम पे छोड़ देंगे पकने के लिए। देखिए इस तरह से। तो आप इसे नान के साथ या कुलचे के साथ या खमीरी रोटी के साथ आप इसे लीजिए या फुलकों के साथ, बहुत जायकेदार होता है। और हमें बाहर जाके ख़रीद के इतने महंगे पैसे डाल के खाने की ज़रूरत नहीं है, ये हम आप घर में ही बना सकते हैं। तो गाइस मेरी रेसिपी कैसी लगी, मेरे डिशेस कैसे लगे, आप ज़रूर गुड कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा मेरे डिशेस को, और सब्सक्राइब कीजिए। जो सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए ताकि मेरी हर डिश की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच जाएगी। आप कर लीजिए। तो चलती हूँ, खाइए और खिलाइए, खुशियाँ रखिए। चलती तो चलती हूँ, दुआओं में याद रखना। Allah hafiz.